नमस्कार दोस्तों, ABC health tips YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज इस वीडियो में हम जलने के पांच आयुर्वेदिक उपचार के बारे में जानने वाले हैं। इन पांच उपायों में से जो भी आपके पास तत्काल मौजूद हो उसका इस्तेमाल कर आप जलने की असहनीय पीड़ा और घाव को बड़ा होने से आसानी से बचा सकते हैं। और इस वीडियो के लास्ट में हम जानेंगे कि किस आयुर्वेदिक घरेलू उपाय के इस्तेमाल से हम जलने से बने हुए दाग धब्बों से कुछ ही दिनों में मुक्ति पा सकेंगे। इस आयुर्वेदिक घरेलू उपचार के बारे में जानने के लिए पूरी वीडियो को बगैर स्किप के अंत तक देखिए और अगर जानकारी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। किचन में काम करते हुए कई बार औरतें तेल के छींटों, चाय, दूध, गर्म पानी, आग से जल जाती हैं। इन चीजों से जलने पर त्वचा पर फफोले बन जाते हैं और साथ ही साथ असहनीय पीड़ा झेलनी पड़ती है सो अलग। ऐसी कष्टदायक स्थिति में तुरंत इस चीज की थोड़ी सी मात्रा जले हुए स्थान पर लगाने से जलन, दर्द और छाले से तुरंत राहत मिल जाती है। इससे आपको जलन और दर्द से तुरंत राहत तो मिलेगा ही, साथ ही साथ जलने का घाव भी बहुत जल्द सूखेगा और जलने का निशान भी बहुत जल्द मिट जाएगा। किसी को पता ही नहीं चलेगा कि इस जगह पर कभी जला भी था। एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जलने जैसी कष्टदायक स्थिति में सही जानकारी के अभाव में और उल्टे सीधे बाजारू क्रीम इत्यादि को जले हुए स्थान पर लगाने से अक्सर परेशानी बढ़ जाती है। ऐसी स्थिति से कई बार छाले तो ठीक हो जाते हैं, लेकिन जलने का निशान लंबे समय तक बना रह जाता है। अगर ये दाग चेहरे पर हो तो आप समझ सकते हैं कि जले हुए व्यक्ति के लिए यह किसी बुरे सपने से कम नहीं होता। आइए अब हम जलने के सभी पांच आयुर्वेदिक घरेलू उपचार के बारे में एक एक कर जान लेते हैं। आग से जल जाने पर सबसे पहला और जरूरी घरेलू उपाय यानी कि प्राथमिक उपचार के तौर पर तुरंत उस जले हुए स्थान पर ठंडा पानी डालें ताकि त्वचा की जलन ज्यादा गहराई तक न पहुंच सके। जले हुए स्थान पर ठंडा पानी डालने से फफोले तो बन जाते हैं, लेकिन त्वचा ज्यादा गहराई तक नहीं जल पाती है। जब त्वचा की जलन ज्यादा गहराई तक नहीं होगी तो स्वाभाविक है कि घाव भी जल्द सूखेगा और घाव के दाग भी जल्दी गायब होंगे। आप चाहें तो जले हुए स्थान पर ठंडे पानी में कपड़ा भिगोकर लपेट सकते हैं ताकि जलने से बने हुए घाव के बढ़ने का खतरा और भी कम हो जाए। आग से जल जाने पर दूसरे घरेलू उपचार के तौर पर जले हुए स्थान पर आलू या आलू का छिलका लगाकर रखने से भी जलन में बहुत राहत मिलती है। इसके लिए आलू को सादे पानी में बिल्कुल साफ कर लें, फिर उसे स्लाइस के रूप में काटकर जले हुए स्थान पर रखें या फिर अच्छी तरह से साफ किए हुए आलू के छिलके को भी आप जले हुए स्थान पर रख सकते हैं। जलने के तुरंत बाद ऐसा करने से जलन कम होने के साथ साथ घाव को भी जल्दी से भरने में मदद मिलती है। आग से जल जाने पर तीसरे घरेलू उपाय के तौर पर जले हुए अंग पर एलोवेरा का जूस लगाना भी बहुत फायदेमंद रहता है। अगर आपके घर में एलोवेरा का पौधा उपलब्ध है तो प्राथमिक उपचार के तौर पर एलोवेरा के गुद्दे का प्रयोग जले हुए स्थान पर कर सकते हैं। आपके ऐसा करने से जलने के घाव तो जल्दी सूखेंगे ही, दाग भी जल्दी मिटेंगे। एलोवेरा के और भी बेहतर परिणाम के लिए सर्वप्रथम जले हुए स्थान को ठंडे पानी या ठंडे दूध से धोने के बाद एलोवेरा को जले हुए स्थान पर लगाना बेहतर रहेगा।
आग से जल जाने पर चौथे घरेलू उपचार के तौर पर जौ, हल्दी और दही का लेप जले हुए स्थान पर लगाने से बहुत राहत मिलती है। इस मिश्रण को बनाने के लिए जौ, हल्दी और दही को बराबर बराबर मात्रा में लेकर और उसे पीसकर उनका पेस्ट बनाना है। जलने वाली जगह पर इस पेस्ट को लगाने से दर्द से राहत मिलती है और साथ ही साथ घाव भी जल्दी ठीक हो जाता है। इस पेस्ट को लगाने से जलने से बना हुआ दाग भी जल्दी मिटता है। आग से जल जाने पर पांचवा घरेलू उपचार के तौर पर जलने वाले स्थान पर नारियल का तेल लगाने से काफ़ी राहत मिलती है। नारियल के तेल में कपूर मिलाकर जले हुए स्थान पर लगाने से इसका असर बहुत जल्दी होता है। इससे जलन में आराम मिलता है और साथ ही साथ छालों में भी दर्द कम होता है। अब जलने से बने हुए दाग को जल्द मिटाने के घरेलू उपचार के बारे में भी जान लेते हैं। जलने पर प्राथमिक घरेलू उपचार के तौर पर हमने जितने भी उपाय बताए हैं, उन सबसे भी जलने के निशान जल्दी मिट जाते हैं। लेकिन यहाँ पर हम जलने से बने हुए दाग को मिटाने के लिए एक उत्तम घरेलू उपचार के बारे में बता रहे हैं, जिसका इस्तेमाल करना बहुत फ़ायदेमंद रहता है। नींबू और टमाटर का जूस आपस में मिलाकर उसे जले हुए स्थान पर या फिर जले से बने हुए दाग पर लगाने से दाग जल्दी मिट जाता है। जैसा कि हम सभी को पता है, नींबू और टमाटर में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होती है। विटामिन सी दाग धब्बों को मिटाने में बहुत मददगार होती है। नींबू और टमाटर के रस में मौजूद तत्व त्वचा की मृत कोशिकाओं को हटाने और त्वचा को ताजगी प्रदान करने में मददगार होते हैं। नींबू क्षारीय गुण वाला होता है, जो त्वचा पर बनने वाले दाग धब्बों को तेज़ी से दूर करता है। ताज़ा टमाटर का रस एक तरह से प्राकृतिक ब्लीचिंग एजेंट का काम करता है, जो त्वचा पर बने हुए दाग धब्बों को कम करता है। नींबू और टमाटर का रस बराबर मात्रा में मिलाकर इस जले हुए स्थान पर प्रतिदिन सुबह शाम लगाना है। कुछ देर के बाद उसे साफ़ पानी से धो लेना है। ऐसा करने के दो हफ़्ते बाद ही जलने के निशान हल्के होने लगेंगे। मगर इस घरेलू उपाय को अपनाते समय यह ध्यान रहे कि नींबू और टमाटर के रस के मिश्रण को बिल्कुल ताज़ा घाव पर नहीं लगाना है। अगर इसके बावजूद भी आपकी परेशानी ठीक न हो रही हो तो आप तुरंत अपने नजदीकी डॉक्टर से परामर्श लें। उम्मीद करता हूँ कि हमारी ये छोटी सी जानकारी आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल रही होगी। अगर आयुर्वेदिक घरेलू इलाज से संबंधित ऐसा वीडियो देखना आपको पसंद हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। धन्यवाद।